आम आदमी पार्टी छोड़कर बीजेपे की मेंबर्शिप ग्रेंड की कर्टर साप की प्रेजन्स में और मैं कह सकता हूं कि मेरे लिए ये कोई असान कदम नहीं था अन्ना जी के दिन से हम पार्टी से जुड़े और लगातार दिल्ली वासियों के लिए काम करते आए एज़ा एमले भी और एज़ा मिनिस्टर भी और सही पुछे तो कुछ लोग सोचते हुएं कि ये ओरनाइट कुछ डिसिजन हो गया या किसी के दबाव में ये मैंने निन्ने लिया हर एक वेक्ति जो ये सोच रहा है कि किसी के दबाव में मैंने निन्ने लिया मैं ये कहना चाहता हूँ कि मैंने आज तक किसी के दबाव में आके कोई काम नहीं किया कोई काम नहीं किया और राजनीतिक जीवन में लगातार 2015 से पार्टी में रहके, MLA रहके और as a minister भी दबाव में आके मैंने कोई काम नहीं किया तो जितने भी ऐसी मुझे सुनने में आ रहा है कि ऐसा को narrative बिल्ड करने कोशिश की जा रही है कि जिन्होंने ED के दबाव में कर दिया, CBI के दबाव में कर दिया, तो ये सारी मेरे ख्याद से गलत फहिमी है, इस परकार का narrative बिल्ड किया जा रहा है और ये कोई एक दिन का निन्ने नहीं है, मैं तो पेशे से वकील हूँ, वकाला छोड़के हम आम आदनी पार्टी से जुड़े, अन्ना जी के टाइम से, और मेरी ख्याल से केवल मैं नहीं था, हजारों लाकों कारे करता लोग, लोगों ने अपनी नौकरी छोड़ी, अपना काम छोड़ा, और एक विचार धारा से जुड़े, एक पार्टी से जुड़े, क्योंकि उन्होंने उस पार्टी में एक उमीद देखी, एक विक्ति में उनको उमीद देखी, उस विचार धारा से वो जुड़े और मैं भी जुड़ा, और लगारतार दिली वासियों की सेवा करने के मकसद से मैं जुड़ा पार्टी में राजनीती करने का मेरा और कोई मकसद नहीं था लेकिन केवल अगर कोई मकसद था तो सरफ लोगों की सेवा करना और दिल्ली का हम किस प्रकार से विकास कर सकें उस मकसद के लिए हम जुड़े लेकिन जब अपनी आँखों के सामने अगर जिन वैल्यूस के लिए हम इखटा है जिन वैल्यूस के लिए आमादी पार्टी जॉइन की अगर वो बिलकुल कॉंप्रोमाइज़ होते हुए अगर देखने को मिली तो फिर कहने कहीं पीड़ा और ये मेरे शब्द हो सकते हैं लेकिन मैं गैरंटी के साथ कहता हूँ कि इन शब्दों के पीछे वो लाकों हजोरों हजारों कारे करताओं की आवाज है वो भावना है कि जिस मकसद के लिए वो जुड़े थे वो आज उनको नजर नहीं आ रहा एक आम आदमी की सेवा करने के लिए जुड़े थे वो आम आदमी से मेरी ख्याल से सब वो लोग खास हो गए है मैंने अपने पत्र के माद्यम से जो किन कारणों से मैं मैं आमादी पाठी छोड़ी वो मैं उसके बारे में कुछ ज़्यादा नहीं कहूंगा मैंने अपने पत्र के माद्यम से सारी चीजें लिख दी हैं लेकिन इतना जरूर मैं कह सेखता हूं कि अगर कोई सरकार अगर लगार तार हर चोटे विशे पे हर बड़े विशे पे अगर केंद्र सरकार के साथ पूरा समय चाहे उसके मंत्री हैं चाहे चीफ मिनिस्टर हैं अगर पूरा समय अगर वो लड़ाई में निकालेंगे तो मेरी काथ दिली का विकास नहीं हो सकता दिली का विकास अगर हमें करना है तो आपने अच्छे सामन्द बना के रखने जरूरी हैं मेरा जितना समय as a minister निकला जितने भी विवाग रहे मुकरम से आज भी मुझे as a transport minister ही जाना जाता है और जितना भी मुझे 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 पूरी कोशिश की कि चाहे वो केंदे सरकार है चाहे LG से है क्योंकि हमारा मकसद हमारा मकसद दिल्ली बास्यों के लिए काम करने का था हमारे political ambitions को आगे रखने का नहीं था अपने personal ambitions को आगे रखने का नहीं था मेरे खाल से जितने भी लोग आम अदनी पार्टी में जुड़े उनका मकसद अपना कि किसी चीज की वज़े से आप मैं जो चाहता हूँ वो उपर हो वो मकसद नहीं था लोगों का काम करने का मकसद केवल था और मुझे पूरा यकीन है कि अगर दिल्ली का विकास अगर वाकई में हो सकता है तो फिर वो केंदर में जो बीजेपी की सरकार है उसके साथ कंदे से कंदा मिला के एक मजबूती के साथ आगे बढ़के उसका विकास हो सकता है और यही कारण रहे कि मैं बीजेपी के परिवार से जुड़ा हूँ आज हमारे आधर्निय और सबसे लोग प्रिये प्रधामंती नेंदर मोदी जी उनकी जो विजन है उनके जो नीतिया है उनके जो काम है उनसे कही न कहीं इंस्पायर होके और उनकी लीडेशिप की अंडर और आधर्मिय अमिश्या जी हमारे जो पार्टी की प्रेजिडन्ट है नड़डा जी जितने भी ओर सीनी leaders हैं मैं समझता हूँ उनकी guidance की अंडर मैं काम करता रहूँगा पहले भी काम करता रहा हूँ और एक चीसी guarantee देता हूँ कि जो भी मुझे responsibility दी जाएगी उसको मैं पूरी इमानदारी के साथ निभाऊंगा और मेरा मकसद मैं फिर repeat कर रहा हूँ मेरा मकसद केवल राजनीती में मैंने जब प्रैक्टिस छोड़के जब राजनीती जॉइन की तब भी मेरा मकसद था कि लोगों के लिए दिल्य वासियों के लिए और देश वासियों के लिए कैसे काम किया जाए वो पहले भी था आज भी है और हमिशा रहेगा अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें आठ मिलियन प्लस सब्सक्राइबर आपके इस भरूसे के लिए बहुत धनिवाद